Subscribe to our channel and press the bell icon. प्रिय विद्यार्थी मित्रों, आज हम दसवीं कक्षा की लोकवाणी, इसकी पहली जो कविता है sondhi sugandh, इसका इसे पढ़ेंगे, इसका वाचन करेंगे और उसके बाद इसे समझने की कोशिश करेंगे। sondhi sugandh ये पहली इकाई से ली गई है। इसे डॉक्टर कृपा शंकर शर्मा अचूक ने लिखा है। डॉक्टर कृपा शंकर शर्मा अचूक, ये इनका जन्म उन्नीस सौ उनपचास एटा, उत्तर प्रदेश में हुआ। डॉक्टर कृपा शंकर शर्मा अचूक जी हिंदी साहित्य की विविध विधाओं में लिखते रहे हैं। आपने गीत, गज़ल, कविताएं, दोहे एवं समीक्षाएं लिखी है। इनके साथ ही साथ आपने बाल गीत तथा बाल कहानियों में भी उल्लेखनीय लेखन किया है। प्रमुख कृतियाँ: फिर भी कहना शेष रह गया, नदी उफान भरे, गीत संग्रह, गीत खुशी के गाओ तुम, बाल गीत संग्रह आदि आपने लिखी है। पद्य संबंधी बात, प्रस्तुत गीत में कवि ने वर्षा ऋतु का वर्णन किया है। वर्षा में प्रकृति के विविध रूपों, पेड़ पौधों, नदी तालाबों आदि में होने वाले परिवर्तनों का यह यहाँ सजीव एवं मनोहरी वर्णन किया गया है। चलिए इस, इस कविता का वाचन करते हैं और इसे समझने की कोशिश करते हैं। sondhi sugandh। sondhi sondhi सी sugandh माटी से बोली, sondhi sondhi सी sugandh माटी से बोली, बादल बरस गया धरती ने आंखें खोली। चारों ओर हुई हरियाली कहे मयूरा, चारों ओर हुई हरियाली कहे मयूरा, सदियों का जो सपना है हो जाए पूरा, एक यहाँ पर नहीं अकेला होगी टोली, sondhi sondhi सी sugandh माटी से बोली। बाग बगीचे ताल तलैया सब मुस्काए, बाग बगीचे ताल तलैया सब मुस्काए, झूम झूम कर मस्ती में तरु गीत सुनाए, झूम झूम कर मस्ती में तरु गीत सुनाए। मस्त पवन ने अब खोली है अपनी झोली, मस्त पवन ने अब खोली है अपनी झोली, sondhi sondhi सी sugandh माटी से बोली। सागर का जो, सागर का जो था मंसूबा सफल हो गया, सागर का जो था मंसूबा सफल हो गया, खुशियों की दुनिया में आकर स्वयं खो गया, खुशियों की दुनिया में आकर स्वयं खो गया। धरती ने श्रृंगार किया, धरती ने श्रृंगार किया, फिर माथे रोली, sondhi sondhi सी sugandh माटी से बोली।
पावस का मधुमास आस विश्वास बढ़ाता, पावस का मधुमास आस विश्वास बढ़ाता, नतमस्तक होकर अचूक पद पुष्प चढ़ाता, नतमस्तक होकर अचूक पद पुष्प चढ़ाता, सदा सदा से चलती आई हंसी ठिठोली, sondhi sondhi सी sugandh माटी से बोली। इस कविता को हम समझने की कोशिश करेंगे। sondhi sondhi सी sugandh माटी से बोली। sondhi सी sugandh, sugandh यानी कि खुशबू को कहते हैं, और माटी से बोल रही है यानी माटी का यहाँ पर बयान किया गया है। बादल बरस गया धरती ने आंखें खोली। कहा जाता है कि जब बादल बरसता है, पानी धरती पर आता है, तो धरती जीवित हो उठती है, जिंदा हो जाती है, और उसी लिए यहाँ पर कहा गया है कि धरती ने आंखें खोली। चारों ओर हुई हरियाली कहे मयूरा। आपको भी पता है कि जब बारिश होती है तो चारों ओर हरियाली हो जाती है और मयूरा यानी मोर उस वक्त गाने लगता है। सदियों का जो सपना है हो जाए पूरा। और यहाँ कवि कहते हैं कि जो हमारा सदियों पुराना सपना था वो आज हो, पूरा हो जाना चाहिए। एक यहाँ पर नहीं अकेला होगी टोली। यानी जब हरियाली फैलती है तो यहाँ पर पशु पक्षी और इंसान जानदार सब के सब आ जाते हैं और टोली के टोली घूमने लगती है, पशु चरने लगते हैं, पक्षी चहचहाने लगते हैं और इंसान, अ, जो है ख़ास तौर पर जो किसान होता है वो खेती करने के लिए आ जाता है। एक यहाँ पर नहीं अकेला होगी टोली, sondhi sondhi सी sugandh माटी से बोली। बाग बगीचे ताल तलैया सब मुस्काए, झूम झूम कर मस्ती में तरु गीत सुनाए। बाग बगीचे ताल तलैया सब मुस्काए, यानी बाग बगीचे में और तालाब में, ताल तलैया यानी तालाबों में हर कोई मुस्कुराने लगता है। बरसात होने के बाद जब पानी बरसता है तो उससे हर तरफ खुशी का माहौल हो जाता है। झूम झूम कर मस्ती में तरु गीत सुनाए। अब क्या होता है इसमें ऐसा माहौल हो जाता है कि इसमें हर जगह गीत सुनाए जाते हैं। मस्त पवन ने अब खोली है अपनी झोली, sondhi sondhi सी sugandh माटी से बोली। जब बारिश होती है तो हर तरफ माहौल खुशगवार हो जाता है। इसीलिए अगर हम अपनी आँखें खोलना चाहते हैं तो हमें उस मस्त पवन को, पवन यानी हवा को हमने महसूस करना चाहिए। तभी हमें ऐसा लगेगा कि हम इस दुनिया में एक अच्छी ज़िंदगी जी रहे हैं। सागर का जो था मंसूबा सफल हो गया। अब यहाँ पर कवि कहते हैं कि सागर का मंसूबा था जो बारिश हो रही है, यानी सागर से जो पानी उठकर बादलों में समा जाता है और वहाँ से उड़कर वो जब धरती पर बरसता है तो उसी को सागर का मंसूबा कहा गया है। खुशियों की दुनिया में आकर स्वयं खो गया और सागर खुशियों की दुनिया में आकर खुद ही खो गया है, ऐसा समझ में आता है। धरती ने श्रृंगार किया फिर माथे रोली, यानी कि धरती ने श्रृंगार किया। धरती कैसे श्रृंगार करेगी? धरती श्रृंगार का, धरती का श्रृंगार जो होता है उसके पेड़ पौधे, पशु पक्षी और फूलों फूल वगैरह होते हैं, जिससे ऐसा लगता है कि वो श्रृंगार कर रही है, सज धज रही है। sondhi sondhi सी सुगंध माटी से बोली, पावस का मधुमास आस विश्वास बढ़ाता, पावस का मधुमास आस विश्वास बढ़ाता, नतमस्तक होकर अचूक पद पुष्प चढ़ाता। अब यहाँ पर कवि कहते हैं कि हमारा जो विश्वास है धरती में वो बढ़ता ही जाता है जैसे ही बारिश होती है। और यहाँ पर अचूक ने अपने आ, वो नाम का वर्णन किया है, नतमस्तक होकर अचूक पद पुष्प चढ़ाता। पुष्प चढ़ाता यानी कि फूल चढ़ाता है, पुष्प यानी फूल। सदा सदा से चलती आई हंसी ठिठोली, sondhi sondhi सी सुगंध माटी से बोली। शब्द संपदा में देखते हैं, शब्द संसार में sondhi यानी सुगंधित, मंसूबा यानी विचार इरादा, रोली यानी हल्दी चूने का चूरन और मधुमास यानी वसंत ऋतु को कहते हैं मधुमास। उम्मीद है कि ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।